नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news. राष्ट्रपति चुनाव के नतीजे आने के बाद तमाम लोग जो हैं द्रौपदी मुर्मू की तारीफें कर रहे हैं कि इतिहास रच दिया उन्होंने, देश की राष्ट्रपति दूसरी महिला होंगी और तारीफ हो भी क्यों ना, उसको लेकर देश में खुशी का माहौल है, जश्न है, ये एक अच्छी बात है। लेकिन उन उन्होंने जिसको हराया है, जो एक तरफा जीत उन्होंने जो है दर्ज किया है, उसके बारे में अब बात करना बेहद ज़रूरी है और वो है yashwant sinha. yashwant sinha हालांकि चौथे राउंड में उन्होंने जीत दर्ज की, लेकिन जो है द्रौपदी मुर्मू को हरा नहीं सके। लेकिन अब सवाल ये है कि चूक कहाँ हो गई yashwant sinha से, गलतियां कहाँ हुई? देखिए, दो सबसे बड़ी वजह रही। वो पहला ये कि विपक्ष का टूटना, विपक्ष का आपस में बढ़ जाना, विपक्ष का द्रौपदी मुर्मू को समर्थन करना, ये सबसे बड़ी चूक रही, ये गलती हुई। और yashwant sinha उनको एक करने में <coughs> माफ कीजिए कामयाब नहीं रहे, जिसकी वजह से आज उन्हें जो है हार का सामना करना पड़ा। दूसरा जो सबसे बड़ी गलती ये रही कि उन्होंने जो अपील किया ना, वहां पे इमोशनल अपील उनका उन खुद ही उल्टा पड़ गया। उन्होंने दरअसल आखिरी ओवर में जो है उन्होंने ये कहा था कि याद रखिए कभी हम आपके पार्टी के ही नेता थे, यानी इशारों इशारों में वो ये कहना चाहते थे बीजेपी के तमाम विधायक और सांसदों से कि मैं आपका ही नेता था कभी, इस बात को आप भूलिएगा मत। और इसी का उन्हें जो है उल्टा पड़ गया। लगभग 121 विधायक और सांसदों ने जो है क्रॉस वोटिंग कर दिया। यही yashwant sinha का खेल पूरी तरीके से खत्म हो गया, जो सबसे बड़ी दो गलती थी। जब आप जान रहे हैं कि आपके विपक्ष के लोग ही जब आपका साथ नहीं दे रहे हैं, विपक्ष की पार्टियां आपका साथ नहीं दे रही हैं, फिर बीजेपी से आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं? जब आपका बेटा जो एक सांसद है बीजेपी का, वो आपका साथ नहीं दे रहा, फिर आप कैसे अपील कर सकते हैं? यहाँ पे जो है सबसे बड़ी चूक हो गई yashwant sinha से। अब yashwant sinha क्या जो है कांग्रेस का रुख करेंगे, ममता बनर्जी के साथ ही रहेंगे, टीएमसी के साथ रहेंगे, ये सवाल है। क्या आप कांग्रेस का रुख कर लेंगे, उसके साथ जाएंगे, उपराष्ट्रपति चुनाव को लेकर क्या प्लान होगा, ये अब yashwant sinha पे है। अब देखते हैं कि आगे वो क्या फैसला लेते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहें SPN9news. नमस्कार।